हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? आई होप आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे। I am Amarnath Anand, Anna sir, BTech from IIT Delhi, and स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे जिसका नाम है ANNA ACADEMY Kota। बच्चों अगर आप चैनल पर नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज करने वाले हैं हम एक बहुत ही बेहतरीन प्रॉब्लम आपके साथ। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन आपको बहुत कुछ सिखलाने वाला है। जैसे कि आप इसमें जो नोटेशंस वगैरह देखिएगा, ये काफी अपने आप में माइंड को खोलने के जैसा है। अगर आप इस तरह के एक्सप्रेशंस को डील करते हो तो एक तो जो कहते हैं ना अननोन का जो फियर होता है मैथ्स के अंदर, मैथ्स के सवालों को देखकर जो एक कहते हैं बच्चे की सर हमें काफी डर लगता है, तो वो सारा डर जा सकता है। तो पहले जरूरी है इस तरह के सवालों को खुद से इंटरप्रेट करना कि कहना क्या चाहते हो भाई। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस सवाल को सॉल्व करना। एक सेट दिया हुआ है एम एन और इस तरीके का एक कोई सेट है। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा कि एक नंबर लिखा हुआ है point A one A two A three till A N. इसे बोल रहा है ये जो ए वन से लेकर ए एन तक जो नंबर्स हैं, आई थिंक ए वन से ए एन तक नहीं, ए वन से लेकर ए एन माइनस वन तक जो नंबर है उसमें जो ए वन ए टू है वो या तो जीरो है या फिर वन है। इधर ए आई इज जीरो और वन कहां से कहां तक के लिए, वन से एन माइनस वन के लिए। ए एन जो है दैट इज वन। तो कहना क्या चाह रहा है उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लो कि ये कहना चाह रहा है कि मान लीजिए zero point A one A two A three ऐसा है ना, हम एन की वैल्यू थ्री ले लेते हैं। एन की वैल्यू थ्री लेकर समझते हैं कि भाई ये क्या लिख के आ रहा है। तो, तो zero point A one A two A three, तो इसमें क्या कह रहा है कि जो ए थ्री है वो तो वन है, है ना। देखो आप इसमें क्या कह रहा है कि ए एन तो जो है ना लास्ट वाला वो तो वन है, लेकिन उसके अलावा जो है वो आपके किसके क्या क्या हो सकते हैं, इधर जीरो और वन। तो यानी बच्चों अगर आप यहां पे देखिएगा ए वन को और साथ ही साथ किसको देखेंगे ए टू को, तो इसके पास दो दो ऑप्शंस हैं, इधर इट कैन बी जीरो और इट कैन बी वन। तो पहले एक बार नंबर लिखकर देखिए किस तरह के नंबर्स आते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि आपने दोनों को वन लिया तो ऐसा नंबर आया। फिर अगर आपने ऐसे लिखा है ना एक जीरो और एक वन लिया, ये परमानेंट जो लास्ट प्लेस है ना, ये सॉरी लास्ट वाला जो नंबर है ये हमेशा वन रहना है। तो हमने एक जीरो के साथ ऐसे लिखा। फिर कैसे लिख सकते हैं बच्चों, इस तरीके से लिख सकते हैं, या फिर दो जीरो के साथ भी आप ऐसे लिख सकते हैं, है ना। तो अगर इसको जीरो वन जीरो वन में रखना है तो ऑफकोर्स चार पॉसिबिलिटीज बनेंगी। दो आप देख सकते हैं जीरो और वन इधर प्लेसेस के लिए और दो इधर, तो the total possibility is going to be two into two that is four, two into two that is four. तो मुझे लग रहा है इस सेट को थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत समझने के एंगल से हमने इसको मेरे ख्याल से डिकोड कर लिया है कि भाई एम एन जो सेट है उसमें किस तरह के नंबर्स होंगे। अगर n इक्वल टू थ्री है तो एम एन सेट में इस तरह के नंबर्स होंगे, ये चार नंबर होंगे।
कब? जब हमने बोला कि साहब n की वैल्यू किसके बराबर है, n की वैल्यू है थ्री के बराबर। अब बोला है कि बी ए डेसिमल फ्रैक्शन, ये तो हम समझ ही चुके हैं कि एक डेसिमल फ्रैक्शन है। अब इसमें क्या बोल रहा है कि दो चीजें डिफाइन कर रहा है, एक तो बोल रहा है टीएन और बेटा एक बोल रहा है आपका एसएन, है ना। एक टीएन बोल रहा है बेटा आपको, एक एसएन बोल रहा है, और बोल रहा है कि आ, क्या है number and the sum of elements in SN in MN. तो टीएन क्या है? मेरे ख्याल से TN be the number in MN, मतलब कितने एलिमेंट्स है शायद उसकी बात कर रहा है। और एसएन क्या है? सम ऑफ द एलिमेंट्स। अच्छा, इसको ऐसे शायद पढ़ना है, TN be the number of elements, है ना, नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो इसने सब एक साथ ही लिख दिया है ना, TN be the number of elements and the sum of elements in MN। मतलब टीएन क्या डिनोट कर रहा है? टीएन मेरे भाई डिनोट कर रहा है जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं सेट एमएन में, और एसएन क्या डिनोट कर रहा है? वो जो एलिमेंट्स हैं उसका सम डिनोट कर रहा है बच्चों एसएन। अब फाइनली क्या बोलता है कि भाई आपको ये लिमिट निकालना है, ये लिमिट निकालना है। जैसे इस पर्टिकुलर केस में मुझसे कोई बोलता है कि व्हाट इज टीएन, तो मैं बोलूंगा इस केस में टीएन की वैल्यू चार होगी। हालांकि ये टीएन नहीं होगा, एन इक्वल टू थ्री के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम लोग बोल सकते हैं कि this should be T three equal to four. ऐसे कोई बोले एस थ्री के बारे में, तो देखो एस थ्री वैसे तो हम यहाँ पे जोड़ लेंगे, एस थ्री हम यहाँ पे ऐसे तो जोड़ लेंगे कि भाई ये this is one one one, this is one one, लेकिन एन के टर्म्स में अगर बात करेंगे तो कैसे जोड़ेंगे उस पर भी बात करनी पड़ेगी। चलो हम एक और एग्जांपल लेकर इसको और अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। भाई एन की वैल्यू फोर ले लेते हैं, एन की वैल्यू जब फोर लीजिएगा तो this will become zero point A one A two A three and then A four. A four तो फिक्स वन हो जाएगा, यस सर। और A one A two A three या तो जीरो होगा या तो वन होगा, यानी कैसे एलिमेंट्स आएंगे देखिएगा। अगर मैं तीनों वन ले लेता हूं, ए फोर हमेशा वन होना है, है ना, तीनों one, A one A two A three में, है ना। एक जीरो लेके चलते हैं, एक जीरो लेंगे तो ऐसा केस बन सकता है, है ना। फिर कैसे बनेगा आपके पास, इसी तरीके से देख सकते हैं वन जीरो वन वन वाला केस बन सकता है, या फिर एक जीरो के साथ क्या बन सकता है, इस तरीके से बन सकता है, या फिर दो जीरो के साथ खेलिएगा तो डबल जीरो वन वन, या फिर क्या हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है जीरो वन जीरो वन, या फिर क्या हो सकता है आपके पास वन जीरो जीरो वन, है ना, या फिर तीनों के तीनों जीरो हो जाए। तो इस तरीके से मुझे लगता है कि आपके नंबर्स बन रहे हैं। तो मुझे लग रहा है टीएन निकालना तो काफी आसान है यार, टीएन निकालना आसान है, क्योंकि अगर हम हम नंबर्स के बारे में बात कर रहे हैं कि zero point A one A two A three till A N, ऐसे चल रहा है ए एन, तो ये तो बेटा फिक्स है वन के बराबर है, ये हमेशा वन है। इसकी कितनी चॉइसेस है मेरे पास? दो चॉइसेस है, जीरो या वन। ए टू के लिए कितनी चॉइसेस है? दो चॉइसेस है। ए थ्री के लिए कितनी चॉइसेस है? दो चॉइसेस है। और इसके पहले अगर मैं ए एन माइनस वन की बात करूं, है ना, इसके पहले अगर मैं ए एन माइनस वन की बात करूं, इसके लिए भी दो चॉइसेस हैं, बट इसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक चॉइस है, it can be only one, है ना। तो अगर मुझसे कोई पूछता है कि how many elements then, how many elements then, तो मेरे ख्याल से बिल्कुल सिंपल सिंपल ही दिख रहा है। जैसे इसमें देखो दो थे जो two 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 into two four, फिर इस तरीके से अगर यहाँ पे देखोगे तो इसके लिए दो चॉइसेस, इसके लिए दो चॉइसेस, इसके लिए दो चॉइसेस। तो पीएनसी के फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग से हम क्या बोल सकते हैं कि टोटल चॉइसेस हो जाएंगी टू क्यूब, दैट इज एट। आप काउंट भी कर सकते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ चॉइसेस बन रहे हैं, आठ चॉइसेस बन रहे हैं। ऐसे ही कोई बोलेगा सर इस केस में कितने चॉइसेस बनेंगे, तो this is two into two into two, ये कितनी बार होगा बच्चों, n minus one times, this is n minus one times बच्चों, और ये बनेगा आपका two raise to the power n minus one, यानी कि number of elements in M N आ चुका है, number of elements in M N in terms of n आ चुका है टू की पावर एन माइनस वन। अब दिक्कत क्या हो रही है, सम कैसे निकालें, that is the most challenging part, कि सम कैसे निकालें। आप भी थोड़ा सोचिए। तो मुझे लगता है देखो यार, ये जो प्लेस है ना, ये जो प्लेस है, ध्यान से देखिएगा, आ, इसको थोड़ा लिखने का तरीका भी सीखना पड़ेगा यार, है ना। जैसे इसको, जैसे अगर मैं लिखूं ना पहले वाले को, जैसे zero point one plus zero point zero one plus zero point zero zero one, ऐसा कुछ आई थिंक, यानी कि ये हो जाएगा वन अपॉन थाउजेंड, मतलब टेन क्यूब टाइप का आ जाएगा। ये कितना हो जाएगा, है ना, ये वाला वन अपॉन टेन स्क्वायर टाइप का आ जाएगा। फिर ये कितना आ जाएगा, वन अपॉन टेन टाइप का आ जाएगा। फिर अगले वाले में क्या होगा, अगले वाले में अगर सेम तरीके से देखोगे बच्चों तो जीरो बाई टेन होगा, फिर वन बाई टेन स्क्वायर होगा, फिर कितना हो जाएगा, फिर से आप देख सकते हैं कि वन अपॉन कितना हो जाएगा, टेन क्यूब। फिर अगले वाले में सोचो तो वन बाई टेन होगा, फिर कितना होगा, जीरो बाई टेन स्क्वायर होगा, और फिर कितना हो जाएगा, वन बाई टेन क्यूब। फिर अगले वाले में सोचोगे तो जीरो बाई टेन और plus zero by ten square, ऐसा करके आ रहा है, और plus one by ten cube. तो मुझे तो ऐसा क्यों लग रहा है कि ये वाली टर्म तो चार बार होंगे, बट बाकी जो होंगे वो दो ही बार होंगे। जैसे देखना, दो बार तो जीरो बन गए तो ये टू बाई टेन स्क्वायर, ये दो बार जीरो बन गए तो टू बाई टेन, ऐसा आ रहा है, ऐसा आ रहा है। ऐसे ही यहां पे भी आप पैटर्न देखिएगा कि ये जो है होगा ना, एक देख लीजिएगा, है ना, zero point one plus zero point one plus zero point one plus zero point one, क्या सॉरी <laughs> ये थोड़ा जल्दी लिख दिया मैंने, जीरो पॉइंट जीरो वन सॉरी, फिर जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन और फिर zero point zero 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 one.
है ना, ऐसा है। तो यानी यहां पे अगर आप देखोगे तो वन बाई टेन, फिर वन बाई हंड्रेड यानी टेन स्क्वायर, फिर वन बाई टेन क्यूब और फिर वन अपॉन टेन की पावर फोर। ये तो वन अपॉन टेन की पावर फोर इसमें, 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 इसमें सब में होगा, आठों बार होगा। यानी कि जितने नंबर होंगे उतनी बार ये आएगा। तो इसका तो मुझे लग रहा है कि वन अपॉन टेन की पावर फोर इंटू कितना हो जाएगा, टू क्यूब। जितनी बार भी नंबर बनेगा, जितनी बार, कितनी बार नंबर बनेगा यहाँ पे टू क्यूब। जैसे यहां भी अगर देखें तो कितनी बार, कितने नंबर बने, चार, टू स्क्वायर है ना, टू स्क्वायर दिख रहा है, टू स्क्वायर। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि इसका अगर मैं लिखूं तो मैं कैसे लिखूंगा, लास्ट प्लेस से one by ten cube into कितना हो जाएगा, टू का स्क्वायर प्लस, प्लस देख सकते हो कि ये दो दफे आया है ना, इसका जस्ट आधा, इसका जस्ट आधा है ना, वन बाई टेन और प्लस देखना ये दो दफे आया और ये भी वन बाई टेन स्क्वायर ऐसे है ना। यहां पे भी जब इसको लिखोगे ना बेटा, तो इस, इसको भी लिखते समय जब आप देखोगे तो ये one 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 by ten की पावर फोर कितनी बार आएगा, एट टाइम्स, मतलब टू क्यूब टाइम्स। लेकिन उसके अलावा सब टू स्क्वायर टाइम्स आएंगे, सब टू स्क्वायर टाइम्स आएंगे। देखना यहां पे भी अगर निकालोगे तो ये वाला प्लेस आपको दिख रहा है वन बाई टेन क्यूब वाला है, ये वाला place one by ten cube कितनी बार आएगा, वन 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 तीन वन एक चार, और बाकी का कंट्रीब्यूशन जीरो होगा। यानी मुझे ऐसा लग रहा है कि यहां पे तो बनेगा one by ten cube but this multiplied by इसका जस्ट आधा, मतलब टू स्क्वायर, टू स्क्वायर। फिर ऐसे ही देखोगे अगले वाले में भी वन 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 वन, जब इसको लिखोगे ऐसे ही लिखोगे ना, तो आपको दिख रहा है ना कि इसका भी लिखोगे one by ten square, one by ten square, one by ten square, one by ten square, और बाकियों का जीरो बाई टेन स्क्वायर टाइप का आएगा, यानी कि वन बाई टेन स्क्वायर ऐसा कुछ बनना चाहिए, और ऐसे ही यहां भी बनना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से मेरे ख्याल से पैटर्न आपका फॉर्म हो रहा है। तो अच्छा, ये अगर कोई बोले कि सर ये जैसे आठ बार आया यानी टू क्यूब टाइम्स, ये आधी बार क्यों आ रहा है? ऑफ कोर्स आधी बार, मतलब इसके आधी बार क्यों आ रहा है? ऑफ कोर्स आधी बार ही आएगा, क्योंकि यहां दो आपको देख सकते हैं डिजिट्स अलाउड है, एक तो जीरो या तो वन। तो जीरो जितनी बार आएगा उतनी बार वन ही आए, वन भी आएगा, यानी कि zero must be equal to, जितनी बार अगर हम बोले इस प्लेस पे जीरो आएगा उतनी बार वन आएगा। तो जीरो देख सकते हो आधे नंबर ऑफ टाइम्स आएगा, मतलब चार बार, और वन भी आधे नंबर ऑफ टाइम्स आएगा। तो वो किसका आधा होगा, जो ये टोटल नंबर ऑफ नंबर्स बन रहे हैं, यानी कि टू की पावर थ्री का आधा, मतलब टू स्क्वायर दैट इज फोर। यानी इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा और एक्सटेंड करें अपन, तो यहां देखिए यहां टोटल नंबर बने हैं टू की पावर एन माइनस वन। तो कोई पूछे इसका कंट्रीब्यूशन कितना आएगा, सुनना ध्यान से। तो जैसे ये चौथे प्लेस पे था, ये वाला वन, ये वाला वन चौथे प्लेस पे था, तो इसका वन अपॉइंट टेन की पावर फोर अलग हो गया। ये तीसरे प्लेस पे था तो वन अपॉइंट टेन क्यूब अलग हो गया। तो ये कौन से प्लेस पे है बॉस, ये एनथ प्लेस पे है, तो मैं एस एन लिख रहा हूं अब।
अब मैं ऐसे लिख रहा हूं, है ना, ध्यान से देखिएगा, ये nth प्लेस पे है, nth प्लेस पे है, तो इसका सिंपल सा मतलब हुआ कि ये अपने को 2 की पावर n माइनस वन टाइम्स आएगा, और हर बार जब ऐसे तोड़ के लिखोगे तो ये वन अपॉन टेन की पावर n होगा, है ना, क्योंकि इसमें आएगा point zero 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 करके और लास्ट में वन आएगा, तो यहाँ पे डेसिमल के बाद टोटल आपके पास कितने डिजिट्स होंगे n, तो यानी वन अपॉन टेन की पावर n प्लस। कोई पूछे सर इस प्लेस पे, इस प्लेस पे वन कितनी बार आएगा, तो मैंने बताया था ना कि इस पे जितनी बार आएगा उसका जस्ट आधा, क्योंकि यहाँ पे दो डिजिट्स अलाउड है, जीरो भी अलाउड है और वन भी अलाउड है, और जीरो कितनी बार आएगा, वन कितनी बार आएगा, आधा आधा। तो यानी यहाँ पे मुझसे कोई पूछे कि वन कितनी दफा आएगा, वन कितनी दफा आएगा, वन कितनी दफा आएगा, तो वन कितनी दफा आएगा भाई बताओ, वन उतनी दफा आएगा, मतलब इसका जस्ट आधा, यानी कि अगर यहाँ पे टोटल टू की पावर n माइनस वन नंबर बने हैं तो हाफ ऑफ टू की पावर n माइनस वन टाइम्स आएगा। यानी हम लोग बोल सकते हैं जब इधर लिखोगे तो यहाँ पे भी वन इतनी ही दफा आएगा, इसके पहले वाले पे भी उतनी ही बार, उसके पहले, उसके पहले, उसके पहले, उसके पहले, सब जगह इतनी ही बार आएगा, ठीक है। लेकिन जब यहाँ वाला नंबर होगा तो इसका कंट्रीब्यूशन होगा बेटा वन बाई टेन, इसके बाद वाला नंबर होगा उसका कंट्रीब्यूशन होगा one by ten square, just like अभी प्रीवियस केस में, और इसके जस्ट यहाँ वाला जो नंबर होगा वो होगा टेन की पावर n माइनस वन, टेन की power n minus one. So this is nothing but two की power n minus one upon ten की पावर n प्लस टू की power n minus one upon two. I think there is a GP, GP है ना, तो हम लोग बोल सकते हैं first term into common ratio is one by ten और नंबर ऑफ टर्म्स है बच्चों एन माइनस वन, क्योंकि टेन की पावर वन से चल रहा है, और नीचे आ जाएगा one minus r, that is one minus one by ten. I think it is clear, है ना। तो टू की पावर एन माइनस वन तो बिल्कुल स्वेच्छा से बाहर आता हुआ दिख रहा है मुझे तो, और इसके बाद वन अपॉन टेन की power n plus half into one by ten. Now it is one minus one upon ten की पावर एन माइनस वन, और डिनोमिनेटर में one minus one by ten लिखिएगा तो nine by ten, nine by ten है ना, देख लीजिएगा ये टेन और ये टेन गायब हो जाएगा। और अल्टीमेटली जब आप निकालिएगा limit n is approaching infinity, S N, S N क्या है आपका टू की power n minus one I think, है ना, देख लीजिएगा टू की power n minus one I think, और अंदर आएगा वन अपॉन टेन की पावर एन प्लस, इसका थोड़ा देख लेते हैं, ये वन बाई टू और ये भी नौ नीचे ही है तो ये वन बाई एटीन होगा, और into one minus one upon ten की power n minus one, this is S n guys. और नीचे टी एन आएगा two raise to the power n minus one. तो लिमिट के कॉन्सेप्ट से हम यहां पे इसको बोल सकते हैं ये कैंसिल आउट हो जाएगा। एन अप्रोचिंग इंफिनिटी पे ये टेन की पावर एन बहुत बड़ी क्वांटिटी होगी, तो ये पूरी क्वांटिटी जीरो हो जाएगी और ऐसे ही ये भी पूरी क्वांटिटी जीरो हो जाएगी। तो आई थिंक इसकी जो लिमिटिंग वैल्यू निकल के आ रही है दैट इज वन अपॉन एटीन, है ना, दैट इज वन अपॉन एटीन। तो बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए, समझ लीजिए। फिर भी अगर कोई पॉइंट आपको लग रहा है कि इसमें समझ में नहीं आया है या आप उसके बारे में मुझे बतलाना चाहते हैं तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में आप लिखकर बतला सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, सॉल्यूशन को करने का तरीका पसंद आया होगा। अगर आपके पास कोई ऑल्टरनेट वे है तो जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you very much, bye bye.